सतगुरु की साजी निवाजी प्यारे साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. हर सुबह होती शुरू सतगुरु तुम्हारे नाम से, दिन गुजरता शाम होती सतगुरु तुम्हारे नाम से। सतगुरु माता जी, आप जी की अपार कृपा से यह हमारा जीवन का सफ़र बहुत अच्छा आनंदमयी व्यतीत हो रहा है। हम इस बात के लिए भी सतगुरु माता जी आप जी का लख लख शुक्राना करते हैं जो हमें संतों महापुरुषों का संग आप जी की कृपा से मिल रहा है। साध संगत जी कहते हैं, इस संसार में जितने भी गुरु पीर वली पैगंबर आए, उन सब का अपना अलग अंदाज था, परंतु उनमें से भगवान श्री कृष्ण जी महाराज के अंदाज का तो कहना ही क्या। उनकी मनमोहनी सूरत और बांसुरी बजाकर मंत्र मुग्ध करने की कला ने उस समय के लोगों को तो दीवाना बनाया ही था, पर आज भी उनकी लीलाओं की चर्चा करके उनका मंचन देखकर दर्शक मंत्रमुग्ध हो जाते हैं और सोचते हैं कि काश हम भी उस समय की साक्षात देख पाते, उस समय को साक्षात देख पाते। इसी प्रकार sant nirankari mission में भी युग दृष्टा सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने अपने मनमोहक मुस्कान, खिलखिलाकर हंसने वाली कला और गुरसिखों की बात सुनकर अच्छा कहने वाली अदा से अपने संपर्क में आए सभी लोगों, क्या बच्चा, क्या नौजवान और क्या बुजुर्ग, सभी को अपना ऐसा दीवाना बना दिया था कि हर कोई सतगुरु बाबा जी के पास रहने के लिए उतावला रहता था। बाबा जी ने अपने हर गुरसिख को प्यार से सराबोर कर दिया। बाबा जी ने अपने हर गुरसिख को उसके दुख के समय में ऐसे गले लगाया और इतना प्यार दिया कि गुरसिख ये प्यार पाकर अपने दुख से बाहर निकल आया। बाबा जी ने हमारी वो सारी मन की मुरादें पूरी की जो हमारे लिए सुखदाई बनी। लेकिन उस समय हम सबसे एक भूल अवश्य हुई कि हम सतगुरु बाबा जी को तो पूरे मन से, प्यार करते रहे, परंतु हम आपस में उतनी गहराई से प्यार नहीं कर पाए। सतगुरु बाबा जी को हमारे आपसी प्यार की कमी वाली बात अच्छी नहीं लगती थी, परंतु बाबा जी ने हमें कभी भी हमारी इस कमी को चितारा नहीं, बस सहज रूप से यही समझाते रहे कि जब आपसी प्यार होगा तभी विश्व भर में प्यार का विस्तार होगा। तेरह मई 2016 को नश्वर शरीर को त्यागने के बाद जब सतगुरु माता सविंदर हरदेव जी महाराज ने हमें हमारी गलती बताई और हमें कसम लेने को कहा कि कुछ भी हो बस प्यार ही प्यार हो, तब हमारी आंखें खुली। पर गुजरा जमाना लौट कर आता नहीं दोबारा। अब तो हर सच्चा गुरसिख सतगुरु बाबा जी द्वारा दिखाए गए वचनों पर खरा उतरे और उनके दिखाए रास्ते पर चले। सतगुरु बाबा जी के लिए यही पंक्तियाँ, चाहे कहीं भी तुम रहो, चाहेंगे तुमको उम्र भर, तुमको ना भूल पाएंगे। चाहे कहीं भी तुम रहो, चाहेंगे तुमको उम्र भर, तुमको ना भूल पाएंगे। ऐसे थे हमारे वक्त के सतगुरु, मानवता के मसीहा सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज, जो हर समय हमें प्यार ही प्यार करना सिखाते रहे और प्यार करके कर्म रूप में जी कर हमें सतगुरु ने स्वयं करके दिखाया और हमें भी करने के लिए कहा, जो उस समय हम नहीं कर पाए। अब वक्त के सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज का कहना मानकर हम उन बातों को अपने जीवन में अपना पाएँ और अपने सतगुरु को खुश कर पाएँ। यह सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज के चरणों से हम आशीर्वाद मांगते हैं। सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने अपने प्यार और विनम्र व्यवहार से जन जन को प्रभावित किया। परोपकार की मूर्ति सतगुरु बाबा जी ने निरंकार प्रभु परमात्मा की जानकारी देकर लाखों इंसानों को जन्म मरण के बंधन से मुक्त किया। सतगुरु बाबा जी इंसान को परलोक संवारने के साथ साथ उसके इस जन्म के दुख दर्द को संभालने की शिक्षा भी देते रहे। जब भी सतगुरु बाबा जी संतों को मुस्कुराकर देखते या बाबा जी की उन बाबा जी की दृष्टि संतों पर पड़ती तो ऐसे लगता मानो सारी कायनात में बाहर आ गई हो।
बाबा जी ने हर दिल पर राज किया। वे जहाँ जहाँ से भी गुजरे सबको अपना बनाते चले गए। उनके लिए संतों की जुबान से ये शब्द अक्सर निकलते थे, अपना बना के तूने एहसान कर दिया है, ये तेरा शुक्रिया है, ये तेरा शुक्रिया है। सतगुरु बाबा जी के दर्शन करके भक्तों के चेहरे फूलों की तरह खिल उठते थे। भगत अपनी सुध बुध खो बैठते थे। भगत जितना भी बाबा जी के दर्शन करते और चाहे जितना ज़्यादा समय बाबा जी के साथ बिताने को मिलता, बाबा जी के दर्शनों की इच्छा उतनी ही बढ़ती जाती थी। एक ऐसा ही दृष्टांत संत निरंकारी सत्संग भवन मंसूरी का है। उस समय मंसूरी भवन का इतना विशाल रूप नहीं बना था और ना ही वहाँ इतने ज़्यादा कमरे रहने के लिए हुआ करते थे। फिर भी संत महात्मा सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज और पूज्य माता सविंदर जी के दर्शनों के लिए बड़ी संख्या में जाया करते थे। एक दिन महापुरुषों से भरी एक बस अचानक वहाँ पहुँची जिसमें तीस पैंतीस महात्मा और बच्चे थे। जब बस भवन पर आकर रुकी, उस समय सतगुरु बाबा जी पूज्य माता सविंदर जी बाहर सैर कर रहे थे। सतगुरु बाबा जी के दर्शन करीब से करके उन संतों के चेहरे खुशी से खिल उठे। खुशी में महापुरुष पास खड़े होकर गीत गाते रहे और नमस्कार का आनंद लेते रहे। थोड़ी देर बाद सतगुरु बाबा जी ने उनमें से एक महात्मा से पूछा, कहीं रहने का प्रबंध किया है क्या? उन्होंने कहा, बाबा जी हम तो सीधा यहाँ आपके दर्शनों के लिए पहुँचे हैं। आपको देखकर तो हम सब कुछ भूल गए हैं। हमारी भूख प्यास और सारी थकान आपको देखते ही, आपकी मुस्कान पाते ही मिट गई है। सतगुरु बाबा जी ने ये बात सुनकर पूज्य माता सुविंदर जी से कहा, अब इनके रहने का इंतजाम यहीं करवा दो। जिस हाल में संगत होती थी वो पहले से ही संतों से भरा हुआ था। उस समय माता उस समय पूज्य माता सविंदर जी को कोई और जगह नज़र नहीं आ रही थी। तभी उनकी नज़र गैराज पर पड़ी, जहां सतगुरु बाबा जी की गाड़ियां पार्क होती थी। सतगुरु माता सुविंदर जी ने सुविंदर जी ने गैराज को खाली करवाया और गाड़ियां बाहर लगवाई। होली सिस्टर बहन समता जी उस समय वहीं थी। माता सुविंदर जी ने बहन समता जी को और एक दो बहनों को साथ लेकर वो जगह आए हुए संतों के लिए तैयार करवा दी। इस तरह सतगुरु बाबा जी का कितना विशाल दिल और माता सुविंदर जी का कितना विशाल दिल और किस तरह सतगुरु बाबा जी का जितना भी परिवार सारा ही विशाल दिल वाला। इस तरह सतगुरु बाबा जी ने हम सबको अपने गले से लगाया, अपने चरणों से लगाया, हर एक को प्यार ही प्यार दिया। भक्तों के हृदय, अपने हृदय सम्राट सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज की एक मुस्कान पाने के लिए आतुर रहते थे और यह इच्छा पूरी होते ही संतों की खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहता था। इसी प्रकार एक और दृष्टांत ग्राउंड नंबर आठ दिल्ली का है। संडे का दिन था। सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज, पूज्य माता सविंदर जी और निरंकारी राजमाता जी स्टेज पर विराजमान थे। सात संगत से सात संगत से भरा हुआ आठ नंबर ग्राउंड का सत्संग हाल भक्ति भाव से भरपूर था और भगत जन लाइनों में धीरे धीरे आगे बढ़ते हुए नमस्कार कर रहे थे। तभी नमस्कार की लाइन में दो नन्ही बच्चियां आई और सतगुरु को नमस्कार करके उन्होंने एक छोटा सा पेपर सतगुरु बाबा जी को देना चाहा। एक सेवादार महात्मा जो वहाँ मुख्य मंच के पास से खड़े थे, उसको वह पेपर देते हुए उस बच्ची ने कहा, इसे आप बाबा जी तक पहुँचा दो। थोड़ी देर बाद ही वह पेपर सतगुरु बाबा जी के हाथों में था। सतगुरु बाबा जी ने वो पेपर लिया और पढ़कर उन बच्चों की ओर भरपूर मुस्कान वाली नज़र डाली। सतगुरु बाबा जी की मुस्कुराहट देखकर वो दोनों बच्चियां भी जोर से खिलखिलाकर हंसने लगी। हंसते हंसते उन्होंने दोनों हाथ जोड़कर सतगुरु बाबा जी को नमस्कार किया और दोनों एक दूसरे का हाथ पकड़कर आगे बढ़ गई। वहाँ बैठे कुछ बहनों के दिल में बड़ी इच्छा हुई यह जानने की कि उन्होंने ऐसा उस पेपर में क्या लिखा था जो सतगुरु बाबा जी को हंसी आ गई और वो बच्चियां भी खुद इतने जोर जोर से हंस पड़ी। सेवा दल की एक बहन ने आखिर उन बच्चियों से पूछ ही लिया कि आपने उस पेपर में क्या लिखा था। उन बच्चियों ने बताया, हमने लिखा था बाबा जी एक बार मुस्कुरा दो। तो बाबा जी ने देखो किस तरह है वो बच्चियों ने लिखा और बाबा जी ने वो मुस्कुरान मुस्कान जो थी उन बच्चियों के ऊपर फैला दी, उन बच्चियों को मुस्कान दे दी। तो बच्चियों ने बाबा जी से मुस्कान की कामना की, क्योंकि ये जब मुस्कुराता है तब सोई हुई किस्मत भी मुस्कुरा उठती है। सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज एक एक बच्चे को खुश देखना चाहते थे, मुस्कुराकर मुस्कान बांटते थे। एक एक बच्चे को खुश करने के लिए, उनकी मनोकामना पूरी करने के लिए जो वो चाहते थे बाबा जी वैसा ही कर देते थे। यहाँ ध्यान देने योग्य बात है कि हम सतगुरु की मुस्कान पाने के लिए वो कर्म करते जाएं जो इन्हें अच्छे लगते हैं। एक बार परम ममतामयी निरंकारी राजमाता जी ने सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज की भगत वत्सलता की बात करते अपने विचारों में कही थी। क्या माता राजमाता जी ने कहा कि जब हम सतगुरु बाबा जी से कहते हैं बाबा जी गीत सुना दो, बाबा जी गीत सुना देते हैं। बाबा जी हमारे कहने पर नाच कर भी दिखा देते हैं, सिर्फ इसलिए कि साध संगत खुश हो जाए। साध संगत की खुशी के लिए वो इतना कुछ करते हैं, पर क्या हमने भी कभी वो करने की सोची है जो सतगुरु हमें हर विचार में करने के लिए कहते हैं। सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज प्यार के अथाह सागर थे। उनके समीप, उनको समीप पाकर सचमुच संसार का ध्यान ही नहीं रहता था। भगत वत्सल सतगुरु बाबा जी हर भगत का बहुत अच्छी तरह से ध्यान रखते थे। अपने भोजन और आराम की फिक्र ना करते हुए वे भक्तों पर अपना प्यार लुटाते रहते थे। सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज का मुस्कान भरा चेहरा हमेशा भक्तों की आंखों के आगे होता था। हम उनके वचनों को भी हमेशा आगे रखें और उन पर अपना जीवन ढालने का भी प्रयास करें। सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने देश दूर देशों की कल्याण यात्राओं के दौरान कितने ही लोगों के दुख दर्द सुने और उन्हें गले से लगाकर उन्हें हौसला दिया, उन्हें हिम्मत दी, उन्हें सांत्वना दी, उनके पीड़ा के पलों को साझा ही नहीं किया बल्कि ख़त्म भी कर दिया। बाबा जी का यह अपनापन है, जिन्होंने भी बाबा जी का यह रूप देखा उनके हृदय पर वो हमेशा के लिए अंकित हो गया। हजारों भक्तों के अपने अपने हजारों अनुभव इसी बात को प्रूफ करते हैं कि दिल में प्यार का सागर और जुबां पर अमृत सी मिठास रखकर तो सारे संसार को अपना बनाया जा सकता है। फिर हर दिल यही कह उठता है, शुक्र तेरा दातार है, अपना मुझे बनाया, अपना मुझे बनाया। फिर शुक्राना ही निकलता है कि सच्चे पातशाह आप जी का लख लख शुक्राना है, आप जी ने हमें अपना बनाया। युग दृष्टा हर मन में बसा, तू ही संगतों के लिबास में। सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज के हर दास में, हर दास के भी हैं दास में। सच्चे पातशाह तू ही प्रेरणा, तू ही लक्ष्य में, तू अकल्पनीय प्रसार में, तू प्रकट हुआ है पुकार में, तू ही ज्ञान धन निरंकार में, तू ही माता है, तू ही पिता है, तू ही आदि है, तू ही अंत है, भरपूर तुझसे दिगंत है, तेरी विजता तो अनंत है, तू ही चल अचल में विराट में, तू ही आम में, तू ही खास में, हे है परलय भ्रिकुटी, है परलय भ्रिकुटी विलास में, नव सृष्टि तेरे ही हास में, ये धरा तेरी क्रीड़ास्थली, तेरा अंतरिक्ष में राज है, ये समष्टि तेरा ही साज है, तू समर्थ राजधिराज है, तेरी चर अचर करे वंदना, तेरे आत्मदर्शी स्वरूप की सभी कर रहे हैं उपासना। युग दृष्टा सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज हर मन में बसे हुए हैं, हर एक के मन में बसे हुए हैं, चाहे वो ब्रह्म ज्ञानी है या नहीं है, सारे संसार के मन में सतगुरु बाबा जी एक अमिट छाप छोड़ कर गए हैं, इतना प्यार देकर गए हैं जिस प्यार को कभी भुलाया नहीं जा सकता। हरदेव तेरे एहसानों का कर्ज चुकाया जाए ना। सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज आप जी के एहसानों का कर्जा कोई भी नहीं चुका सकता। किस तरह आप जी ने इतना प्यार दिया, इतना अपनापन दिया, जो भी आप जी के दर पर आया, चरणों में आया, आपने सभी को अपने गले से लगाया और भरपूर प्यार ही प्यार दिया। सतपुरख जिन जानिया सतगुर तिसका नाव, तिसके संग सिख उधरे नानक हर गुण गाओ। अर्थात जिस मानव ने सतपुरुष को जान लिया है उसका नाम सतगुरु है और उसके संग द्वारा गुरसिख का उद्धार हो जाता है। फिर वह सतगुरु के गुण गाने लगता है। पवित्र गुरबाणी में सतगुरु की परिभाषा इस प्रकार से लिखी है, बंधन तोड़ बुलावे राम, मन में लाके साच ध्यान, मिटे कलेश सुखी हो रही है, ऐसा दाता सतगुरु कहिए। सतगुरु सभी प्रकार के बंधनों को तोड़कर इस निरंकार प्रभु अविनाशी परमात्मा से इस आत्मा का मिलाप करवा देते हैं। फिर हमारा मन इस प्रभु के ध्यान में लग जाता है, सभी प्रकार के क्लय क्लेश समाप्त कर सुख की अवस्था प्रदान करता है।
ऐसे दाता को ही सतगुरु कहा जा सकता है। आओ हम सब सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज को पूर्ण विश्वास और आस्था के साथ सतगुरु रूप में देखें और समय समय पर जो भी इनके आदेश और दिशा निर्देश आए उनका हूबहू पालन करें। पूरे गुर का सुन उपदेश, पार ब्रह्म निकट कर पेख, साथ साथ सिमरो गोविंद, मन अंतर के उतरे चिंद। सतगुरु सच्चे पातशाह ने हमें ये पार ब्रह्म, ये परमात्मा निकट करके दिखा दिया जब हम सतगुरु की शरण में आए। और अब हमें सतगुरु ने समझाया है कि हमने हर श्वास में इसका सिमरन करते चले जाना है। जब सिमरन होता है तो मन से सारी चिंताएं भी दूर हो जाती हैं। संगत जी, दासी आप सभी संतों महापुरुषों के लिए भी सतगुरु माता जी के चरणों में यही आशीर्वाद मांगती है। सच्चे पातशाह आप जैसा भी चाहते हो वैसा हमारा जीवन बना देना। ਬੋਲਾਂ ਦੇ ਨਕਸ਼ਿਆਂ ਤੇ ਅਮਲਾਂ ਦਾ ਰੰਗ ਭਰ ਦੇ, ਜੀਵਨ ਗੁਜ਼ਾਰਾਂ ਤੇਰੇ ਸੰਤਾਂ ਤੋਂ ਡਰਦੇ ਡਰਦੇ। और दासी सबके सुखों की कामना के लिए सिमरन करवाएगी। सभी ने मिलकर सिमरन में साथ देना है। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। बोलिए Satguru mata Sudiksha Savinder Hardev ji maharaj की जय। निरंकारी राजमाता गुरु बचन अवतार की जय। साध संगत जी प्रेम से कहना Dhan nirankar ji.